भग्वती दुर्गा कवच ओम नमस्चंडी कायाई दिनेश सहगल गुरुजी कहते हैं मित्रो मारकंडेय पुराण में वर्नित ब्रम्हाजी एवं रुशी मारकंडेय जी के समवाद में ब्रम्हाजी द्वारा कहा गया यह दुर्गा देवी कवच अत्यंत दुरलब एवं गोपनिय है ब्रम्हाजी कहते हैं कि यह कवच देवताओं के लिए भी दुरलब है इस कवच का धारण करने से मनुष्य तीनों लोकों में पराजित नहीं हो सकता उसकी अपमृत्यू भी नहीं हो सकती उसे किसी भी प्रकार के रोग नहीं हो सकते उस मनुष्य के उपर कोई भी मारण मोहन के मंत्र यंत्र काम नहीं करते तथा उसे देख कर अनिष्ट कारक देवी देवता, ग्रह, भूत, पिशाच, आदी भाग जाते हैं उसे राजा द्वारा सम्मान प्राप्थ होता है इस कवच के रिशी ब्रम्भाजी है चंद यानि गाने की शैली अनुष्टुप है इस कवच की प्रमुख देवता देवी चमुंडा है देवी मा के नामों से अंगों में न्यास करना ही इसका बीज है सभी दिशाओं का बंधन करके साध़क को सुरक्षा प्रदान करना ही इस कवच का मूल तत्व है और श्री जगदंबा की प्रीती के लिए ही इसका उप्योग होता है आईए हम सब मिलकर इस दुरलब कवच का श्रवन एवं पाठ के द्वारा धारन करें और देवी मा से हमें अपनी शरण में लेने की विनंती करें इस कवच का पाठ करते समय हमें इस प्रकार देवी का ध्यान करना चाहिए देवी की नौ मूर्तियां हैं जिन्हें नव दुर्गा कहते हैं उनके प्रिथक प्रिथक नाम बतलाये जाते हैं प्रथम नाम शेल पुत्री है दूसरी मूर्ति का नाम ब्रह्म चारिनी है तीसरा स्वरूप चंद्र घंटा के नाम से प्रसिद्ध है चौथी मूर्ति को कूश मांडा कहते हैं पाँचवे स्वरूप का नाम सकंद माता है देवी के छठे रूप को कात्यायनी कहते हैं सात्वा, काल रात्री और आठ्वा स्वरूप महा गौरी के नाम से प्रसिद्ध है नौवे स्वरूप का नाम सिध्धी दात्री है ये सब नाम सरवग्य महात्मा वेद भगवान के द्वारा ही प्रतिपादित हुए है जो मनुष्य अगनी में जल रहा हो रण भूमी में शत्रूओं से घिर गया हो, विशम संकट में फस गया हो तथा इस प्रकार भए से आतुर होकर जो भगवती दुरगा की शरण में जाते हैं उनका कभी कोई अमंगन नहीं होता युद्ध के समय संकट में पढ़ने पर भी उनके उपर कोई विपत्ती नहीं दिखाई देती उन्हें शोक, दुख और भय की प्राप्ती नहीं होती जिन्होंने भक्ती पूर्वक देवी का स्मरण किया है उनका निश्चय ही अभ्यूदय होता है देवेश्वरी, जो आपका चिंतन करते हैं उनकी आप निसंदेह रक्षा करती हो चामुंडा देवी प्रेत पर आरुढ होती है वाराही भैसे पर सवारी करती है वैश्णवी देवी गरुड पर ही आशन जमाती है माहेश्वरी व्रिशब पर आरुढ होती है कौमारी का वाहन मयूर है भगवान विश्णु की प्रियतमा लक्ष्मी देवी कमल के आशन पर विराजमान है और हाथों में कमल धारन किये हुए है व्रिशब पर आरूड इश्वरी देवी ने श्वेत रूप धारण कर रखा है ब्राम्ही देवी हंस पर बैठी हुई हैं और सब प्रकार के आभूशनों से विभूशित है इस प्रकार ये सभी माताएं सब प्रकार की योग शक्तियों से संपन्न है इनके सिवा और भी बहुत सी देवियां हैं जो अनेक प्रकार के आभूशनों की शोभा से युक्त तथा नाना प्रकार के रतनों से सुशोभित है ये संपूर्ण देवियां क्रोध में भरी हुई हैं और भक्तों की रक्षा के लिए रत पर बैठी दिखाई देती हैं ये शंक, चक्र, गदा, शक्ती, हल और मूसल, खेटक और तोमर, परशू तथा पाश, कुंत और त्रिशूल, एवं उत्तम शारंग धनुष आदी अस्त्र शस्त्र अपने हाथों में धारण करती हैं दैतियों के शरीर का नाश करना, भक्तों को अभैदान देना और देताओं का कल्यान करना यही उनके शस्त्र धारण का उद्देश्य है कवच आरंभ करने के पहले इस प्रकार प्रार्थना करने चाहिए महान रोद्र रूप, अत्यन्त घोर पराक्रम, महान बल और महान उत्साह वाली देवी आप महान भय का नाश करने वाली हो, आपको नमस्कार है आपकी ओर देखना भी कठिन है, शत्रों का भय बढ़ाने वाली जगदंबिके, मेरी रक्षा करो कवच आरंभ, पूर्व दिशा में एंद्री, इंद्र शक्ती, मेरी रक्षा करे अग्नी कोण में अग्नी शक्ती, दक्षिन दिशा में वाराही, तथा नैरुत्य कोण में खड़क धारिनी, मेरी रक्षा करे पश्चिम दिशा में वारुनी और वायव्य कोण में म्रिग पर सवारी करने वाली देवी, मेरी रक्षा करे उत्तर दिशा में कौमारी और इशान कोण में शूल धारिनी देवी, मेरी रक्षा करे ब्रम्हानी, आप उपर की ओर से मेरी रक्षा करो, और वैश्णवी देवी, नीचे की ओर से मेरी रक्षा करे इसी प्रकार शब को अपना वाहन बनाने वाली चमुंडा देवी, दसो दिशाओं में मेरी रक्षा करे जया आगे से और वुजया पीछे की ओर से मेरी रक्षा करे वाम भाग में अजिता और दक्षिन भाग में अपराजिता रक्षा करे उद्ध्योतिनी शिखा की रक्षा करे उमा मेरे मस्तक पर विराजमान होकर रक्षा करे ललाट में मालाधरी रक्षा करे और यशस्विनी देवी मेरी भौहों का संग्रक्षन करे भौवों के मध्य भाग में त्रिनेत्रा और नथुनों की यम घंटा देवी रक्षा करे दोनों नेत्रों के मध्य भाग में शंकिनी और कानों में द्वारवासिनी रक्षा करे कालिका देवी कपोलों की तथा भगवती शांकरी कानों के मूल भाग की रक्षा करे नासिका में सुगंधा और उपर के ओठ में चर्चिका देवी रक्षा करे नीचे के ओठ में अम्रित कला तथा जिवहा में सरस्वती देवी रक्षा करे कौमारी दातों की और चंड का कंठ प्रदेश की रक्षा करे चित्र घंटा गले की घाटी की और महा माया तालू में रहकर रक्षा करे कामाक्षी ठोड़ी की और सर्व मंगला मेरी वानी की रक्षा करे भत्र काली ग्रीवा में और धनुर धरी प्रिष्ठ वंश में रहकर रक्षा करे कंठ के बाहरी भाग में नीलगरीवा और कंठ की नली में नलकूबरी रक्षा करे दोनों कंधों में खडगिनी और मेरी दोनों भुजाओं की वज्रधारेनी रक्षा करे दोनों हाथों में दंडिनी और अंगुलियों में अंभिका रक्षा करे शुलेश्वरी नखों की रक्षा करे कुलेश्वरी कुक्षी यानि पेट में रहकर रक्षा करे महा देवी दोनों स्तनों की और शोक विनाशिनी देवी मन की रक्षा करे ललिता देवी रिदय में और शूल धारिनी उदर में रहकर रक्षा करे नाभी में कामिनी और गुई भाग की या गुपतांगों की गुईश्वरी रक्षा करे पूतना और कामिका लिंग की और महिश वाहिनी गुदा की रक्षा करे भगवती कटिभाग में और विंध्य वासिनी घुटनों की रक्षा करे संपूर्ण कामनाओं को देने वाली महबला देवी दोनों पिंडलियों की रक्षा करे नार सिंही दोनों घुटियों की और तैजसी देवी दोनों चर्णों के पिष्ठ भाग की रक्षा करे श्री देवी पैरों की अंगुलियों में और तल वासिनी पैरों के तलूओं में रहकर रक्षा करे अपनी दाढ़ों के कारण भयंकर दिखाई देने वाली दंश्ट्रा कराली देवी नखों की और उर्ध्व केशिनी देवी केशों की रक्षा करे रोमा वलियों के छिद्रों में कौबेरी और त्वचा की वागीश्वरी देवी रक्षा करें पार्वती देवी रक्त, मज्जा, वसा, मास, हड़ी और मेद की रक्षा करें आतों की काल रात्री और पित्त की मुक्टेश्वरी रक्षा करें मुलाधार आदी, कमल कोशों में, पद्मावती देवी और कफ में चुडामनी देवी स्थित होकर रक्षा करें नक के तेज की ज्वाला मुखी रक्षा करें जिसका किसी भी अस्त्र से भेदन नहीं हो सकता वह अभेद्या देवी शरीर की समस्त संधियों में रहकर रक्षा करें ब्रम्भानी, आप मेरे वीर्य की रक्षा करें चत्रेश्वरी छाया की तथा धर्मधारिनी देवी मेरे अहंकार, मन और बुद्धी की रक्षा करें हाथ में वज्र धारन करने वाली वज्र हस्ता देवी मेरे प्राण, अपान, व्यान, उदान और समान वायू की रक्षा करें कल्यान से शोभित होने वाली भगवती कल्यान शोभना मेरे प्राण की रक्षा करें रस, रूप, गंद, शब्द और स्पर्श इन विशयों का अनुभव करते समय योगिनी देवी रक्षा करें तथा सत्व गुण, रजोगुण और तमोगुण की रक्षा सदा नारायनी देवी करें वाराही आयो की रक्षा करें वैश्नवी धर्म की रक्षा करें तथा चक्रिनी चक्रधारन करने वाली देवी यश, कीर्ती, लक्षमी, धन तथा विद्या की रक्षा करें इंद्रानी, आप मेरे गोत्र की रक्षा करें, चंडिके, आप मेरे पशुओं की रक्षा करो, महलक्षमी मेरी संतान की रक्षा करें, और भैरवी मेरे जीवन साथी की रक्षा करें, मेरे पत्थ की सुपथा तथा मार्ग की क्षेमकरी रक्षा करें, राजा के दर्बार मे महा लक्ष्मी रक्षा करें तथा सब और व्याप्त रहने वाली विजया देवी संपूर्ण भयों से मेरी रक्षा करें देवी, जो स्थान कवच में नहीं कहा गया है अतेवं रक्षा से रहित है वह सब आपके द्वारा सुरक्षित हो क्योंकि आप विजय शालिनी और पाप नाशिनी हो यदि अपने शरीर का भला चाहे तो मनुष्य बिना कवच के कहीं एक पग भी न जाए कवच का पाठ करके ही यात्रा करे कवच के द्वारा सब ओर से सुरक्षित मनुष्य जहां जहां भी जाता है वहां वहां उसे धन लाव होता है तथा संपूर्ण कामनाओं की सिध्धी करने वाली विजय की प्राप्ती होती है वह जिस जिस अभिष्ट वस्तू का चिंतन करता है उस उसको निश्चय ही प्राप्त कर लेता है वह पुरुष इस प्रित्वी पर तुलना रहित महान एश्वध्य का भागी होता है कवच से सुरक्षित मनुष्य निर्भय हो जाता है युद्ध में उसकी पराजय नहीं होती तथा वह तीनों लोकों में पूजनिय होता है देवी का यह कवच देवताओं के लिए भी दुरलब है जो प्रतिदिन नियम पूर्वग तीनों संध्याओं के समय श्रद्धा के साथ इसका पाठ करता है उसे देवी कलाप प्राप्त होती है तथा वह तीनों लोकों में कहीं भी पराजित नहीं होता इतना ही नहीं वह अपम्रित्यू से रहित हो सौ से भी अधिक वर्षों तक जीवित रहता है मकरी, चेचक और पोड आदी उसकी संपूर्ण व्याधियां नश्ट हो जाती है कनेर, भाग, अफीम, धतूरे आदी के स्थावर विश साप और बिच्छू आदी के काटने से चड़ा हुआ जंगम विश तथा अहिफेन और तेल के संयोग आदी से बनने वाला कृत्रिम विश ये सभी प्रकार के विश दूर हो जाते हैं, उनका कोई असर नहीं होता इस प्रिथ्वी पर मारण मोहन आदी जितने अभिचारिक प्रयोग होते हैं तथा इस प्रकार के जितने मंत्र यंत्र होते हैं, वे सब इस कवच को हिदय में धारण कर लेने पर उस मनुष्य को देखते ही नश्ट हो जाते हैं ये ही नहीं, प्रिथ्वी पर विचरने वाले ग्राम देवता, आकाश चारी देव विशेश, जल के संबंध से प्रकट होने वाले गण, उपदेश मात्र से सिध्ध होने वाले निम्न कोटी के देवता, अपने जनम के साथ प्रकट होने वाले देवता, कुल देवता, माला डाकिनी, शाकिनी, अंतरिक्ष में विचरने वाली अत्यन्त बलवती भयानक डाकिनियां, ग्रह, भूत, पिशाच, यक्ष, गंधर्व, राक्षस, ब्रम्ह राक्षस, बेताल, कुश्मान्ड और भैरव आदी अनिष्ट कारक देवता भी रिदय में कवच धारन किये रहने प पर उस मनुष्य को देखते ही भाग जाते हैं, कवच धारी पुरुष को राजा से सम्मान वृध्धी प्राप्थ होती है, यह कवच मनुष्य के तेज की वृध्धी करने वाला और उत्तम है, कवच का पाठ करने वाला पुरुष, अपनी कीर्ती से विभूशित भूतल प पर अपने सुयश के साथ साथ वृध्धी को प्राप्थ होता है, जो पहले कवच का पाठ करके उसके बाद सब्तशती चंडी का पाठ करता है, उसकी जब तक वन, परवत और काननो सहित यह पृत्वी डिकी रहती है, तब तक यहां उसकी संतान परंपराग बनी रहती है, पुरुष भगवती महामाया के प्रसाद से उस नित्य परंपद को प्राप्थ होता है, जो देवताओं के लिए भी दुरलब है, वह सुन्दर दिव्य रूप धारन करता है, और कल्यान मैं शिव के साथ आनंद का भागी होता है. झाल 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 झाल